नमस्कार आप देख रहे हैं देश्वा न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कुमार कौशी मैं आप लोगों को एक वीडियो दिखा रहा हूँ उस वीडियो को देखिए उसके बाद उस पर विशेश चर्चा करते हैं क्या झालो तो पर रहे हैं को क्या झालो बाद रहे हैं देखा आपनी इस वीडियो में एक वैक्ति लेटा हुआ एक लड़की आती है सर कहकर के संबोधित करती है सर का मतलब उस लड़की के वो टीचर है उसके बाद उस लड़की के द्वारा मोबाइल कैमरा सेट किया जाता है उस कैमरे के दायरे में कुर्सी ला करके और बैठती ह उस लड़की को पता है आपको समझने की जवरत है उस लड़की को पता है कि बैठते ही उसके टीचर के द्वारा उसके साथ क्या किया जाएगा इसका मतलब ये है कि ये टीचर जो है पहले से ये हरकत करता आया है आपने खुद देखा कि वीडियो में ये घृणित आदमी ये कमीना आदमी जो है जिसको गुरू कहना पाप होगा अपनी छात्रा के साथ क्या हरकत करता है और इस छात्रा को इस लड़की को पता है और ये कैमरा सेट करती है कि इसका कुकर्म जो है लोगों के सामने आए ये वीडियो वायरल हुआ है बताया जा रहा है कि बन मनखी क यह teacher है और इस teacher के द्वारा इस लड़की के साथ जो किया जा रहा है क्या यह गुरू कहलाने लायक है भारत के संस्कृति में गुरू को परमेश्वर का दरजा दिया गया है लेकिन यह teacher जो है यह गुरू जो है इस रिष्टे को कितना कलंकित कर रहा है इसके उपर कारवाई होनी चाहिए कानूनी कारवाई होनी चाहिए उस अबोध बच्ची के साथ जिस तरीके से ये हरकत करता है इसके पास पढ़ने जाने वाली लड़कियां क्या सुरक्षित होती होंगी क्या अपराद को ये बढ़ावा नहीं दे रहा है इस गुरु शिशे परंपरा को ये कलंकित नहीं कर रहा है देश्वा न्यूज अपील करता है कि ऐसे लोगों के खिलाप आवाज उठाया जाए और इनके खिलाप इतनी आवाज बुलंद की जाए कि इनके उपर कारवाई हो इनको सजा हो ये वीडियो वाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि ये वीडियो वनमन्खी का है और वहाँ पर ये टीचर ट्यूशन पढ़ाता है ट्यूशन पढ़ने वाली लड़कियों के साथ ये गलत हरकत करता है और उन्हीं में से एक लड़की ने इसके हरकत को वाइरल कर दिया है लेकिन अंदर बैटे हुए सैतान को इस लड़की ने सब के सामने ला दिया है। तो अब तक के लिए बस है तक फिर मिलते हैं नय मुद्दे नय सरोकारों के साथ तब तक देश्वा नियूज देखते रहिए नमस्कार। सिर्फ खबर दिखाना देश्वा नियूज का मकसद नहीं। देश्वा नियूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए।